अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं Vaneeza और आप देख रहे हैं kitchen with Vaneeza YouTube channel. आज हम बनाएंगे बहुत ही मज़ेदार और झटपट से बनने वाले कलरफुल Rainbow Lollipops और Lollipop Candies। तो जल्दी से देखते हैं हमें इसलिए किन किन चीज़ों की ज़रूरत है। तो सबसे पहले हम एक कप चीनी लेंगे, एक टीस्पून कॉर्नफ्लावर, दो टीस्पून फ्रेश लेमन जूस, दो टेबलस्पून मक्खन लेंगे यानी बटर, एक चौथाई कप पानी। फूड कलर डालने से पहले सारे बाउल्स को हमने अच्छी तरह बटर से ग्रीस किया हुआ है। अब इसमें half teaspoon red food colour, half teaspoon green food colour, half teaspoon orange food colour यानी जर्दा रंग और थोड़ी सी टूथ पिक्स लेंगे। आप इनमें से कोई भी कलर ले सकते हैं। याद रहे जिस बर्तन में भी आप कैंडी और फूड कलर को मिक्स करेंगे उसे अच्छी तरह बटर से ग्रीस कर लें। सारे बाउल्स को हमने बटर से इसलिए ग्रीस किया है ताकि जब कैंडी का मटेरियल हम सारे कलर्स में डालेंगे तो वो बाउल को चिपकेगा नहीं। तो ये थी हमारी सारी चीज़ें। अब बनाना शुरू करते हैं। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले एक नॉन स्टिक पैन लेंगे, इसमें चीनी ऐड करेंगे, पानी ऐड कर देंगे। याद रहे पानी आपने इसमें बहुत ज़्यादा ऐड नहीं करना। अब चम्मच से हल्का सा मिक्स कर लेंगे ताकि चीनी और पानी अच्छी तरह आपस में मिक्स हो जाए। अब इसमें कॉर्न फ्लावर ऐड कर देंगे, लेमन जूस शामिल कर दें। अब चम्मच से अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे और इसे तब तक पकाएंगे जब तक अच्छी तरह चीनी की चाशनी ना तैयार हो जाए, यानी तब तक जब तक चीनी हमारी अच्छी तरह मेल्ट ना हो जाए। आंच आप मीडियम टू लो फ्लेम रखें। तो ये देखें चीनी हमारी मेल्ट होना शुरू हो गई है, बबल्स इसमें बनना शुरू हो गए हैं, लेकिन अभी ये तैयार नहीं हुआ, अभी हम इसको मज़ीद पकाएंगे। तो ये देखें शीरा हमारा अच्छी तरह तैयार हो गया है। अब थोड़ा सा शीरा लेंगे और इसे चेक करने के लिए एक बाउल में थोड़ा सा पानी लेंगे और उसमें शीरे को ऐड करके चेक करेंगे कि ये तैयार हुआ है कि नहीं। तो ये देखें इस तरीके से हम चेक कर लेंगे कि चाशनी हमारी तैयार हो गई है कि नहीं। तो ये देखें इसे इस तरीके से फिंगर्स में खींच कर चेक कर लेंगे कि ये तैयार हो गई है कि नहीं। तो ये देखें हमारी जो है बिल्कुल परफेक्ट तैयार हो गई है। अब हम इससे आसानी से लॉलीपॉप्स बना सकते हैं। अब हम फ्लेम ऑफ कर देंगे। अब जो हमने चाशनी तैयार की थी इसको फूड कलर्स में ऐड कर देंगे। तो ये देखें इस तरीके से हम ग्रीस की हुई बटर के बाउल और फूड कलर में चाशनी को ऐड करते जाएंगे। सारे बाउल में हम इसी तरह ऐड कर लेंगे और थोड़ी सी हम बचा लेंगे, उसे पैन में ही रहने देंगे।
तो ये देखें, इस वाली को हम इसी तरह बाउल में ही रहने देंगे। अब चम्मच की मदद से सारे फूड कलर्स को चाशनी में अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। तो तीनों फूड कलर हमने मिक्स कर ली हैं। अब इसे साइड पर रख देंगे। आप चाहें तो कोई भी फूड कलर ले सकते हैं। अब जिस जगह पे हम कैंडी को बनाएंगे उस जगह को हम मक्खन से ग्रीस कर लेंगे और हाथों पर ग्लव्स पहन लेंगे। इस तरह हमारे हाथ जो हैं वो जलेंगे नहीं। अब जो हमने पैन में चाशनी बचाई थी उसे ग्रीस किए हुए बटर के ऊपर ऐड कर देंगे। अब एक स्टिक लेंगे और उससे सारी कैंडी को इकट्ठा कर लेंगे। आप चाहें तो टूथपिक भी ले सकते हैं। तो सारी कैंडी को हमने अच्छी तरह मिक्स कर लिया है। अब इसे हाथ में उठा लेंगे। ग्लव्स को भी मक्खन से ग्रीस कर लेंगे ताकि lollipop का मिक्सचर ग्लव्स को चिपके ना। तो ये देखें, इस तरीके से हम इसे खींच खींच कर लंबा करते जाएंगे और घुमा घुमा के दोबारा इकट्ठा करेंगे और फिर से इसे लंबाई में खींचते रहेंगे। इस तरीके से करने से इसमें सॉफ्टनेस और शाइन आ जाएगी और कैंडी या lollipop हमारा बिल्कुल अच्छी तरह तैयार हो जाएगा। तो ये देखें, lollipop का एक कलर में हमारा मटेरियल तैयार हो गया। अब इसे इकट्ठा करके इस तरीके से रख देंगे। अब जो हमारी ग्रीन कलर में चाशनी थी, ग्रीस किए हुए बटर के ऊपर ऐड करेंगे और इसको भी खींच खींच कर लंबा करते जाएंगे और फिर राउंड में घुमा कर फिर से लंबा करके आपस में इस तरीके से मिलाते जाएंगे। तो ये देखें, ग्रीन कलर का lollipop का मटेरियल भी हमारा तैयार हो गया है। अब जो हमारा रेड कलर था उसे भी इसी तरीके से तैयार कर लेंगे। अब जो हमने ऑरेंज फूड कलर लिया था उसका भी lollipop के मटेरियल को इसी तरीके से तैयार कर लेंगे।
तो सारे कलर्स में हमारा lollipop का मटेरियल तैयार हो गया है। अब हमारे जितने भी कलर हैं उन सारों को हम एक दूसरे के ऊपर इकट्ठा करके रखते जाएंगे और आपस में इस तरीके से दबा कर मिक्स कर देंगे और इसे हम राउंड घुमाएंगे और थोड़ा-थोड़ा ऊपर की तरफ खींचते जाएंगे। तो ये देखें, इस तरीके से हम आराम आराम से ऊपर की तरफ खींचते जाएंगे और इसे गोल गोल घुमाते जाएंगे। तो lollipop और कैंडी का मटेरियल हमारा तैयार हो गया है। अब इसे lollipop बनाना शुरू करेंगे। तो सबसे पहले हम छुरी की मदद से इसे थोड़े से हिस्से को काट लेंगे। आप lollipop को जितना बड़ा रखना चाहते हैं आप उस तरीके से उतने साइज़ में से काट लें। तो ये देखें, अब lollipop की डो को हम गोल गोल घुमाते जाएंगे और इसका प्यारा सा lollipop तैयार कर लेंगे। आप चाहें तो इसको किसी भी शेप में बना सकते हैं। तो ये देखें, lollipop हमारा तैयार हो गया है। अब हम टूथपिक लेंगे। अब थोड़ी सी lollipop की डो को तोड़ लेंगे। इससे हम टूथपिक को lollipop के साथ जोड़ देंगे। तो ये देखें, इस तरीके से हम इसे अटैच कर देंगे। lollipop हमारा तैयार हो गया है। अब इसे सर्विंग प्लेट में रख लेंगे। अब इसी तरीके से हम एक और lollipop तैयार कर लेंगे। तो ये देखें, इस तरीके से हम lollipop की डो को गोल गोल घुमाते जाएंगे और जितने साइज़ का lollipop आप रखना चाहते हैं उस साइज़ का बनाकर बाकी डो को छुरी की मदद से काट देंगे। अब lollipop की थोड़ी सी डो को हम इस तरीके से काटेंगे और इससे टूथपिक को हम lollipop के साथ अटैच कर देंगे। इस तरीके से टूथपिक lollipop के साथ अच्छी तरह जुड़ जाएगी। अब इसे भी हम साइड पे रख देंगे और बाकी लॉलीपॉप्स को भी इसी तरह तैयार कर लेंगे। तो सारे लॉलीपॉप्स को हमने तैयार कर लिया है। अब जो मटेरियल हमारे पास बच गया है इसकी हम कैंडीज़ बना लेंगे। तो ये देखें, इस तरीके से जितनी साइज़ की आप कैंडी रखना चाहते हैं उस साइज़ में हम इसे काट लेंगे और इसकी कैंडी बनाकर प्लेट में रखते जाएंगे।
आप चाहें तो मज़ीद छोटा काट कर इस तरीके से रेनबो कैंडी भी बना सकते हैं। अब इस तरह के रैपर्स लेंगे और इसमें कैंडी को रैप कर लेंगे। अब कैंडी को बंद करने के लिए हम इस तरह से फॉइल पेपर की छोटी-छोटी स्ट्रिप्स बना लेंगे और इससे हम कैंडी को पैक कर देंगे।
तो तैयार है हमारे ज़बरदस्त से मज़ेदार से झटपट से बनने वाले कलरफुल Rainbow Lollipops और lollipop candies.
अब lollipop को खा कर चख कर चेक कर लेते हैं किस तरह का तैयार हुआ है। तो ये देखें माशाल्लाह से बहुत ही कलरफुल और खाने में भी बहुत ही मज़ेदार तैयार हुआ है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के नोटिफिकेशन को प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।